कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने परिवार के साथ होंगे। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ singhare ke aate ki barfi, जो कि बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं, स्टिकी नहीं, कुछ भी नहीं। तो navratri व्रत के लिए, माता के भोग के लिए एक परफेक्ट रेसिपी तैयार करते हैं। Restaurant on your table by Swati में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं यमी टेस्टी singhare ke aate ki barfi, जिसके लिए हम लेंगे एक मोटे तल की कढ़ाई और इसमें ऐड करेंगे देसी घी। तो सर्विस स्पून आप देख रहे हैं, बड़ा वाला सर्विस स्पून है, जिसका तीन चौथाई चम्मच हमने घी इस्तेमाल कर लिया, एक चौथाई चम्मच घी बचा दिया है। आगे बताते हैं क्या करेंगे। एक कटोरी सिंघाड़े के आटे का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी मेज़रमेंट के हिसाब से कम ज़्यादा आप ये बर्फ़ी बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मैं एक कटोरी सिंघाड़े के आटे में अभी तीन चौथाई चम्मच, बड़ा चम्मच मतलब जो सर्विस स्पून होता है वो घी लिया है और अच्छे से इसको हमें भूनना है। सिंघाड़े के आटे को भूनने में लगभग तीन से चार मिनट लगते हैं, मगर लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए ही इसे भूनना है। अगर आपने बीच में छोड़ दिया तो बहुत जल्दी ये जलने वाले टेक्सचर में भी आ जाता है, क्योंकि बहुत हल्का होता है। तीन मिनट हो चुके थे, अच्छा सा कलर चेंज हो चुका था, गुलाबी गुलाबी सा कलर आ चुका था, बिल्कुल परफेक्ट आटा भुन चुका है। गैस को बंद कर दिया। एक थाली ली है, आप कोई बोल या कुछ भी ले सकते हैं जिसमें आपको बर्फ़ी को जमाना हो। इस तरह की थोड़ी सी एक हल्की सी उठी हुई थाली लेने से बर्फ़ी का टेक्सचर अच्छा आता है। थोड़े से घी से इसको ग्रीस कर देंगे। अब उधर चलते हैं आटे की तरफ। हमने ली है चीनी, एक चौथाई कटोरी चीनी का माप लेके उसमें दो छोटे चम्मच चीनी और ऐड कर दी है। हल्का सा मीठा टच थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ाया, आप चाहें तो मत ऐड करिए, एक चौथाई कटोरी चीनी सफिशिएंट रहती है। बच्चों के लिए थोड़ा सा लगता है कि हल्का सा और बढ़ा ले, क्योंकि अगर बच्चे खाना चाहें तो। अब इसमें हमने उतनी चीनी के बाद एक कटोरी पानी, मतलब जितना आटा लिया था उतना पानी ऐड किया है। थोड़ा सा नारियल का बुरादा ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और कुटी हुई इलायची का पाउडर, दो इलायची को कूट के ऐड किया है, अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हमें लगभग दो से तीन minute low to medium flame पे अच्छे से भूनना है। जैसे जैसे हलवा भुनेगा तो अपने हलवे के टेक्सचर में आएगा, तो कढ़ाई को धीमे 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 छोड़ने लगेगा। तो इस तरीके से दो तीन मिनट हमें आटे को, पानी को, चीनी को पकाना है। अब वो घी जो एक चौथाई चम्मच हमने बचा दिया था उसे इस समय इस्तेमाल करेंगे। इससे फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है और शाइनिंग बहुत अच्छी आती है, इसलिए हमने थोड़ा सा घी बचा दिया था। इस तरीके से घी के साथ अच्छे से हलवे को हम भून लेंगे लगभग दो मिनट, दो से तीन मिनट में ही परफेक्टली भुन जाएगा और ये आराम से उठने वाले टेक्सचर में आ जाएगा, बहुत अच्छे से लूज़ हो जाएगा, नीचे चिपकेगा नहीं, कोई भी स्टिकी नहीं रहेगा और बहुत आसानी से उठ जाएगा। तो देखिए हमारा जो हलवा है बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गया। कढ़ाई को जब छोड़ दे तो समझ लीजिए आपका हलवा बिल्कुल तैयार है। अब गैस को बंद कर दिया। इस हलवे को उसी थाली में निकाल लेंगे जिसमें हमने अभी घी लगाया था। तो इस तरीके से सारा हलवा आप इस्तेमाल कर लीजिए और अब हमें इसको फैलाना है, क्योंकि हमें इसको बर्फ़ी का शेप देना है। तो इसको हमें कढ़ा मतलब जो बर्तन है उसको इसी उसी हिसाब से फैला देना है। तो मेरे पूरे बर्तन में नहीं आया था, थोड़ी सी बड़ी बड़ी थाली थी तो आधे हिस्से में ये अच्छे से फैल गया था। अब आप क्या करेंगे, उंगलियों में हल्का सा पानी लगा के, आप सोच रहे होंगे गरम गरम में कैसे करेंगे, कोई परेशानी नहीं है, हल्का सा पानी उंगलियों में लगाइए और इस तरीके से टैप करते हुए इसे हमें स्मूथ करना है। इससे एक बढ़िया टेक्सचर आता है, एक अच्छा शेप आता है और बिल्कुल भी हाथ नहीं जलेगा, बस हाथ में हल्का हल्का पानी लगाते रहिए, बहुत ज़्यादा मत लगाइएगा पानी, मतलब हटा दीजिएगा, पानी टपकना नहीं चाहिए उंगलियों की सहायता से। अब अच्छे से हमारा जो बर्फ़ी का टेक्सचर है वो अच्छे से फैल गया है, बढ़िया से बन गया है। ऊपर से नारियल का लच्छा और चिरौंजी से हम अच्छे से गार्निश करेंगे, इन दोनों का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है इसमें। और देखिए इस तरीके से इसको हम जमने के लिए तीन से चार मिनट छोड़ देंगे। तीन चार मिनट में ये परफेक्ट अच्छे से जम जाएगी और एक बढ़िया टेक्सचर में कटने के लिए तैयार हो जाएगी। क्योंकि हमें बर्फ़ी शेप देना है तो इसे हमें काटना होगा। तो तीन चार मिनट हो चुका था, बिल्कुल बढ़िया से ये जम चुकी थी। अब इसको हम नाइफ़ की सहायता से मनचाहे आकार में कट कर लेंगे। तो मैं नॉर्मल स्क्वायर शेप में इसको कट कर रही हूँ। तो देखिए बहुत आसानी से ये कट हो जा रही है, बिल्कुल मखमली टेस्टी मुलायम बर्फ़ी है और बहुत अच्छा शेप आया है, कहीं नीचे चिपकी नहीं है। मैं आपको बार बार पीस निकाल के दिखा रही हूँ, आप देख रहे होंगे प्लेट में बिल्कुल क्लीन निकल रही है। तो ये बर्फ़ी इसी तरीके से आप भी बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। ये हल्की हल्की गुनगुनी गुनगुनी खाने में भी बड़ी मज़े आते हैं, तो इसको ज़रूर बनाइएगा। ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you for watching. मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.